राइट दा फॉलउंग एज डेसिमर फॉर्म एस अनु फ्रेक्शन से विच दस्य हो एदे नान उसी डेसिमर फॉर्म दे विच लिखनाया एदे विच किया के पॉइंट पाक लिखने हुंदे यसी हना जिनना दे नीचे टैन हंडर लगा होए ओ पॉइंटों राइट साइड पासे लिख दे यां जिनना दे नाल लगा होँवे जीरो जिद्धा माल लो होन फॉर एक्जामपल टैन जा टू हंडड़ ओ पॉइंट तो यद्धर वाले पासे लगने हैं सिंपल जी काला जेकर जीरो से डिजर्ट दे नाल लगियां उपर ते फिर ओ पॉइंट तो लेफ हंड्रत उस तो अगला हुंदावा थाउजन्थ तो पॉइंट दे नाल वाला टैन वाला हैगा इट्स प्लेस वैल्यू फॉर उस तो बाद भी प्लास नहीं पाणागा सिद्धा ही थ्री पाद नाया क्योंगी टैन तो बाद हंड्रत आ गया तो पॉइंट तो इद्र वाले पास लगोगा पहली प्लेस वैली हुन दी टैन्थ दी इस करके 5 आजेगा नेक्स्ट हंड्रत आना चाहिए थे बटध युश्द थाउजन्ट आगया देखो जे कोई प्लेस वैली मिस आ जिदा हुने हंड्रत थी प्लेस वैली मिस्ट वोदी जगा दे सी 0 लगा सकती है उन यह भी 2 दे नीचे 10 ना सारें दे नीचे या ना इट मेंज यह पॉण्ट ते दर वाले पासे लगेंगे दर वाले पासे तुसी जीरो लगा सदे क्यों खाली या पहला है टू हंडर दी प्लेस वैल्यू है गी सेवन और थाउजन्ड दी है गी या नाइफ हुन आया देखिए जी आपां पॉण्ड तो इदर वाले पासे यांदी पर लां गाल कार लिए बान दे नीचे 10 था इट मींज वान आ गया ते 3 दे नीचे 100 इट मींज 3 आ गया इथे अर पर संथ जीड़ वाले पासें दीजी आपा गाल डकरिये लेफ्ट साइड वाले पासे पहलाँ है परहला दावा यंचाल-पासेगल क्लाई खार म annanoda प्लेस वैल्यूट माल को भाहि से लावन पती सुल toot पांड़ प्लेस वाली टू थाजंड वाला थी थाज़ेगी आजेगी इदर हैगा वांस वाला हैगा साडेको टैंसवला है तू है मतलब जिरो जनी तुसी लगानिया इनन दें प्लेस वाली जड़े डिजटल लगए हो ये ना ओ लगाने तुसी next लगा तो बाद जैना दे नीचे 10,100 नोग थालं आपोइंट इदर वहले पासे लगें के राइट साइड वहले पासे सब पर परहला हाईगा 1, उसतो बाद उस पाद पैगा 6 , उसतो बाद हाईगा 3 इदर वाले बस से वांज भी हागा टैन्स भी हागा हंडड भी हागा सारे यह प्लेस वैल्यूस है गें तो पहले है कि 4 6 और 2 जेकर एक भी प्लेस वैल्यूस मिस होए मालों 10 वाली नहीं हागी तो दिजगा तो यह 0 पास सकते हो मिस नहीं करना नन